Hello students, myself Madhu Yadav और आज हम पढ़ेंगे MICROORGANISMS FRIEND AND FOE का लास्ट लेक्चर, CLASS 8 का चैप्टर है ये। इसमें हमने अभी तक पढ़ा कि MICROORGANISMS की कैटेगरी क्या है और उनके, अ, सभी कैटेगरी के बारे में डिटेल में पढ़ा और अभी हम उनके पढ़ने वाले हैं हार्मफुल इफेक्ट्स। यूजफुल इफेक्ट्स हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया था। तो यहाँ पर अगर बात करें हार्म, हार्मफुल इफेक्ट्स की, तो हार्मफुल इफेक्ट्स में सबसे पहले आता है कॉमन डैमेजेस, है ना। कोई भी डैमेज किया कर सकते हैं, जैसे कि होता है फूड पॉइजनिंग। फूड पॉइजनिंग में क्या होता है, stomach upsets are often caused by consuming contaminated food. Food contaminated हो यानी खाने लायक ना हो। Food poisoning mainly caused by, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किससे होती है, ये बैक्टीरिया है, ठीक है, इसमें सी बड़ा आएगा। क्लोस्ट्रीडियम बॉटुलिनम, क्या होगा, क्लोस्ट्रीडियम बॉटुलिनम से होता है, जो बॉटुलिन सिक्रीट करता है। These bacteria decompose food stuffs and make them unfit for human consumption. ठीक, इसके अलावा क्या कर सकते हैं, स्टोर फूड है उसमें गोडाउन में जो है फंजाई लग जाती है, है ना, क्योंकि ह्यूमिडिटी चाहिए होती है और उसमें वो बहुत जल्दी क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं। They cause a, uh, considerable damage to historical buildings such as temple, museum and other monuments. बाकी सारी चीज़ों को भी ख़राब कर सकते हैं। Denitrifying, uh, denitrifying bacteria reduce the fertility of soil by converting nitrates into free nitrogen. हमने नाइट्रोजन साइकिल में पढ़ा था कि जो नाइट्रेट एक्स्ट्रा बच जाती है उसे वापस से किसमें चेंज कर देते हैं, नाइट्रोजन में। लेकिन मान लीजिए वो काम की है, सॉइल में काम आ रही है प्लांट्स के या सॉइल के, तब उसको अगर वापस से नाइट्रोजन में बदल दे तो वो क्या हो जाएगा, सॉइल की फर्टिलिटी को रिड्यूस करेगा। कुछ जो MICROORGANISMS हैं वाटर पोल्यूशन भी करते हैं और डिजीज़ भी फैलाते हैं। डिजीज़, कम्युनिकेबल डिजीज़ वो होती है जो किसी ना किसी, अ, माध्यम, किसी ना किसी मीडियम के थ्रू क्या होती है, ट्रांसमिट होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, कम्युनिकेबल डिजीज़। अभी हम पढ़ेंगे भी सही। Extreme pollution by some algae can cause a death of fish and hence disturb the food chain. अगर ये होता है यूट्रोफिकेशन। क्या होता है, यूट्रोफिकेशन। यूट्रोफिकेशन में क्या होता है, बहुत ज़्यादा केमिकल्स का यूज़ कर रहे हैं और वो धीरे-धीरे केमिकल्स कहाँ चले गए, पानी में चले गए, वाटर बॉडीज़ में चले गए और वहाँ पर जो है एल्गी क्या होंगे, बहुत ज़्यादा ग्रोथ करेंगे, जिससे जो वाटर बॉडी के अंदर फिश है या अदर प्लांट्स है, अदर स्पीशीज़ है, उनको क्या होगा, प्रॉपर ऑक्सीजन और सनलाइट नहीं पहुंच पाएगी। इससे वो जो पानी है ना तो वो पीने लायक रह जाएगा, ना ही वहाँ पर जो ऑर्गेनिजम्स है वो आगे जी पाएंगे। ठीक है, तो उससे क्या हो जाएंगे, वो मर भी सकते हैं। Some microbes deteriorate the quality of textile, timber, books, paper, shoes, furniture. इन सब चीज़ों को भी ख़राब कर सकते हैं। They spoil the taste and flavour of fruit juice, milk product, meat, tea.
Some microbes cause skin disease and other allergies in man. Skin disease generally जो है फंजाई की वजह से होती है, जिससे दाद वगैरह होता है, रिंगवर्म। तो अब हम पढ़ेंगे कॉमन डिजीजेज इन ह्यूमन, है ना, मतलब डिजीजेज इन ह्यूमन कॉमन तो नहीं क्योंकि काफ़ी सारी डिजीज हैं, अलग अलग है। सबसे पहले हम बात करते हैं बैक्टीरियल डिजीज की, यानी कि इसका जो पैथोजन होगा, पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म बोलो हम या पैथोजन बोले, पैथोजन वही ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो डिजीज करते हैं, ठीक है। तो पैथोजन क्या है इसका, विब्रियो कॉलेरी। किस शेप का होगा ये, कोमा शेप का। हमने पढ़ा था विब्रियो बैक्टीरिया कौन से होते हैं, कोमा शेप होंगे। ट्रांसमिशन कैसे होगा, through contaminated food and water, faecal oral route, ठीक। सिम्टम्स क्या है, तो क्या याद रखना है सबसे मेन तो कि पैथोजन क्या है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन कैसा है और सिम्टम्स क्या है। बाकी तो ये बाद वाली बात है, अगर सिम्टम पता करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग क्या किया जाएगा, treatment. Nausea, muscle cramps, waste लो, uh, weight loss, severe diarrhoea, vomiting और वाटरी डायरिया, डिहाइड्रेशन, कुल मिलाकर के जो, अ, स्टमक वाली जो, हाँ, स्टमक के अंदर जो एक्टिविटी है वो क्या होने लगेंगी, जो है बिगड़ने लगेंगी, जिसकी वजह से सारे कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम जो है आने लगेंगे। टाइफॉइड, टाइफॉइड साल्मोनेला टाइफी की वजह से होता है, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर की वजह से जाएगा ये भी। इसमें क्या होता है, सस्टेन फीवर, कंटिन्यूअस फीवर आती है, बहुत हाई फीवर होती है, ठीक है, 103 104 डिग्री फॉरेनहाइट। अगर सेल्सियस में बात करें तो 39 degree Celsius to 40 degree Celsius. Malaria में भी हाई फीवर आता है, लेकिन उसमें रुक रुक कर आता है, इंटरवल्स में आता है। टाइफॉइड में सस्टेन फीवर आता है, लगातार आता है। इसके अलावा stomach pain, headache, loss of appetite, और अगर ज़्यादा है तो डेथ भी हो सकती है। टाइफॉइड के लिए जो टेस्ट किया जाता है उस टेस्ट को बोलते हैं विडाल टेस्ट। इसके पता करने के लिए ये टेस्ट किया जाता है। नेक्स्ट है ट्यूबरकुलोसिस, टीबी जिसे कहते हैं, किसकी वजह से होता है, mycobacterium tuberculosis. Coughing and sneezing के थ्रू, यानी कि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, छींकते खांसते जो छोटी छोटी बूंदें होती हैं उनको ड्रॉपलेट बोलते हैं, उनके थ्रू फैलेगा ये। इसमें वजन की कमी हो जाएगी, वेट लॉस, वीकनेस, फैटिग यानी कि थकान, night sweat, fever, breathlessness, chest pain और फ्लेग, ये सारे जो हैं इसके सिम्टम्स हैं। डायरिया, साल्मोनेला साइजेला, ठीक, through contaminated food and water, इसमें भी क्या होगा, vomiting, loss of water, dehydration, ये सारी प्रॉब्लम होगी। सिफिलिस, ट्रिप-, ट्रिपेनोमा पैलिडम, ये जो है क्या होता है, सेक्सुअल कांटेक्ट, याद रखिएगा ये एक एसटीडी भी है, क्या है, एसटीडी भी है, यानी कि सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, जो सेक्सुअल कांटेक्ट से जा सकती है, मदर से उसके बच्चे में भी जा सकती है। इनको हम अभी कैटेगराइज करेंगे। Painless ulcer, sores, vaginal discharge और wart like growth on genitals, rashes, small bumps, fatigue, itching, mouth ulcer, ये सारे इसके क्या हैं, सिम्टम्स हैं, क्योंकि ये सेक्सुअल कांटेक्ट से, आ, फैलती है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, एसटीडी भी कहते हैं।
अगर बात करें डिप्थीरिया की तो डिप्थीरिया किससे होगा? कॉरिनीबैक्टीरियम डिप्थीरी, ठीक। कफिंग और स्नीजिंग अभी हमने पढ़ा था वैसा ही है, droplet infection, chills, fatigue, fever, malaise, noisy breathing और शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, होर्सनेस और इम्पेयर्ड वॉइस, है ना, आवाज़ जो है गड़गड़ाने लग जाती है इस तरीके से, मतलब भारी हो जाती है थोड़ी। डिफिकल्टी स्वेलोइंग और सोरनेस, गले में जो है मतलब कोई भी चीज़ निगलने में दिक्कत आने लग जाती है। Coughing, muscles weakness, runny nose, swelling और स्वोलन लिम्फ नोड्स। लिम्फ नोड्स क्या हो जाती है? लिम्फ नोड में ही फ्लूइड जो है भरने लगता है, इससे क्या होती है? स्वोलन आ जाती है। टिटेनस, टिटेनस क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी, किससे होगा? Clostridium tetani. When dirt and rusted iron equipment comes in contact with blood of person, है ना, जैसे हमें, अ, कोई भी बहुत रस्ट जो आयरन होता है अगर उससे चोट लग जाती है तो हम फटाफट से क्या करते हैं, इंजेक्शन लगवाते हैं टिटेनस का, तो उससे हो जाता है ये। Fever, high blood pressure, nervous system क्या हो जाएगा, डिसफंक्शन हो जाएगा। स्वेटिंग यानी कि पसीना आना, cramping, facial muscle spasm, lock jaw, abdominal rigidity, difficulty in swallowing. लगभग इनके सबके क्या है, सेम ही सिम्टम्स है, तो कुछ तो कॉमन सिम्टम्स ही होते हैं और कुछ स्पेसिफिक सिम्टम्स साइन होते हैं। साइन और सिम्टम्स इनको देखकर ही डॉक्टर जो है एक स्पेसिफिक वो लिखेगा टेस्ट कि क्या टेस्ट कराना चाहिए जिससे डिजीज का पता लगे कि कौन सी डिजीज है। नेक्स्ट है वायरल डिजीज। वायरस की वजह से कौन सी होती है, तो हेपेटाइटिस ए, ये भी क्या होती है, through contaminated food and water, ये वायरस का नाम ही है hepatitis A virus. Pain in, अब देखो अगर फूड एंड वाटर के थ्रू फैल रही है तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं वो जो डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड है उसको क्या करेगी, इफेक्ट करेगी। अगर बात करें हेपेटाइटिस बी की तो ये है एसटीडी, क्या है एसटीडी, ये भी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है। एसटीडी फैलने के चार तरीके हैं, या तो सेक्सुअल कांटेक्ट हो, या फिर मदर से चाइल्ड में, या फिर जो सिरिंज निडल आती है सेम ही यूज कर लें, और ब्लड ट्रांसफ्यूजन के टाइम पर भी हो सकता है अगर चेक नहीं किया गया है तो। एक बॉडी मतलब इन्फेक्टेड पर्सन जो है उसकी बॉडी फ्लूइड को, जो नॉर्मल पर्सन है अगर उस उसकी बॉडी में वो फ्लूइड पहुंच जाता है तो ये एसटीडी हो सकती है। एचआईवी भी इसका एक एग्जाम्पल है, मतलब एड्स इसका एग्जाम्पल है। एचआईवी वायरस भी इसी तरीके से जाता है, उसका भी ट्रांसमिशन ऐसे होता है। इसमें क्या होगा, web of swollen blood vessel in the skin और येलो स्किन और eyes and eyes, fluid in the abdomen, fatigue और मलाइस, प्रोग्रेसिव लिवर डिजीज। देखो हिपेटो जो टर्म है ना, उस हिपेटो टर्म का मतलब ही क्या होता है, लिवर। हिपेटो का मतलब क्या होता है, लिवर, तो इसमें लिवर तो अफेक्ट होगा ही सही।
ठीक है, तो प्रोग्रेसिव लिवर डिजीज है। बात करें रेबीज की तो आपने सुना भी होगा, रेबीज हाइड्रोफोबिया हम इसे कहते हैं। ठीक है, तो ये किसके वजह से होता है, रैप्डो वायरसेस फैमिली। ठीक, bite of rabid dog and monkey, यानी कि एनिमल्स की वजह से, एनिमल्स से क्या हो रहा है, ये ट्रांसमिट हो रहा है। पहले उनके अंदर वो वायरस है, फिर वो अपने सलाइवा के थ्रू बाइट करते टाइम क्या कर देंगे, एक नॉर्मल पर्सन में इंजेक्ट कर देंगे उसको। Dizziness, fatigue, fever, loss of appetite, delirium, fever, hallucination, anxiety, difficulty swallowing, excess salivation, mental confusion और सीजर्स और स्टिफ नेक, हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया का मतलब होता है पानी, हाइड्रो मतलब पानी, फोबिया का मतलब डर, तो वाटर से इसमें क्या लगने लग जाता है, डर लगने लग जाता है। नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट डिजीज है इन्फ्लुएंजा, ये भी इन्फ्लुएंजा वायरस है। Spread from person to person, ये भी ड्रॉपलेट आ, सुनते होंगे आप, इन्फ्लुएंजा जो है काफ़ी होता है वायरल, जब मौसम चेंज होता है खांसी जुकाम होने लगते हैं, कॉमन कोल्ड भी ऐसे ही फैलता है। Sneezing, fever, headache, muscular pain, coughing, discharge from nose. AIDS ये होता है, एड्स का फुल फॉर्म क्या होता है, acquired immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome. वहीं एचआईवी का नाम क्या है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। क्या है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। ये भी unprotected sexual contact with infected person, transfusion. चार रीजन बताए थे मैंने, चारों रीजन यहाँ पर लिखा हुआ है। मदर से बच्चे में जाता है तो इसे बोलते हैं ट्रांसप्लेसेंटल। क्या बोलते हैं, ट्रांसप्लेसेंटल। प्लेसेंटा क्या होती है, प्लेसेंटा एक बैरियर होता है या फिजियोलॉजिकल कनेक्टिविटी होती है किसके बीच में, जो फीटस है उनके और उसके और मदर के बीच में। तो मदर से सारे जो न्यूट्रिएंट है वो सब उसी के थ्रू वहां पर जाते हैं फीटस के अंदर। Within a few weeks of HIV infection, flu like symptoms such as fever, sore throat and fatigue. जरूरी नहीं है एड्स के जो सिम्टम्स है बहुत जल्दी पता चले, ये काफी टाइम भी ले सकते हैं। ठीक, AIDS symptoms include weight loss, fever या night sweat, fatigue and recurrent infection. बहुत नॉर्मल से जो ऑर्गेनिजम्स है, MICROORGANISMS बहुत कॉमन, जिनको इजीली हमारा इम्यून सिस्टम किल कर देता है, वो भी इसमें क्या करने लग जाते हैं, इन्फेक्ट करने लग जाते हैं। क्योंकि एड्स में क्या होता है, इम्यून सिस्टम पर ही सबसे पहले क्या होगा, अटैक होता है इम्यून सिस्टम पर।
नेक्स्ट डिजीज है प्रोटोजोअन्स। प्रोटोजोआ की वजह से हमने पढ़ ली थी, मलेरिया पढ़ा था और अमीबियासिस पढ़ा था, जो किसकी वजह से हो रहा था, एंटअमीबा हिस्टोलाइटिका। मलेरिया की मैंने वहां पर बोला था फोर स्पीशीज पढ़ेंगे प्लाज्मोडियम की, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, इससे सबसे ज्यादा खतरनाक टाइप का क्या होता है, मलेरिया होता है, है ना, मैलिग्नेंट मलेरिया बोल सकते हैं उसे। प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, प्लाज्मोडियम मलेरी और प्लाज्मोडियम ओवेल, तो ये फोर स्पीशीज हैं इसकी। इसको ट्रांसमिट कौन करता है, फीमेल एनोफिलिस मस्कीटो करती है। और इसमें क्या होता है, हेडेक, चिल, फैटिग। मैंने बोला था चिलनेस होती है, फीवर होती है, ठंड लग करके बुखार आती है, इंटरवल्स में आती है, shivering, sweating, fast heart rate, headache, mental confusion और pallor, patient weak, feel weak and become anaemic. क्यों एनीमिक? क्यों एनीमिक? यानी कि, अ, जो ब्लड है उसमें क्या हो जाती है, कमी हो जाती है, इसलिए क्योंकि वो आरबीसी को इन्फेक्ट करता है। किसको करता है, आरबीसी को। अमीबियासिस में क्या होगा, ये फूड एंड वाटर के थ्रू फैलती है और इसमें वही होगा ब्लड इन स्टूल, डायरिया और fatigue, fever, loss of appetite, pain in abdomen. तो ये सारी डिजीज ऐसी हैं जिनके आपको एक तो पैथोजन और कॉमन जो सिम्टम्स है वो याद रखने हैं और स्पेसिफिक सिम्टम्स क्या हैं। अगर बात करें एनिमल्स के अंदर, अदर एनिमल्स के अंदर डिजीज है ना, ह्यूमन के अलावा, तो एंथ्रेक्स डिजीज जो है वो किसमें होती है, कैटल्स में होती है, बैक्टीरिया की वजह से होती है। स्टार्टिंग में पढ़ा था हमने इसके बारे में। फूट एंड, अ, माउथ डिजीज होती है कैटल में, ये वायरस की वजह से। रानी खेत डिजीज जो होती है ये पोल्ट्री, पोल्ट्री क्या होते हैं, जो बर्ड जिनको हम इकोनॉमिक पर्पज से पालते हैं उसको क्या बोलते हैं, पोल्ट्री। एग्रीकल्चर में पढ़ा था हमने, कोज्ड बाय वायरस। प्लांट्स के अंदर कौन कौन सी डिजीज होती है, सिट्रस कैंकर जो बैक्टीरिया की वजह से होती है, ट्रांसमिशन एयर से होगा। सिट्रस कैंकर, सिट्रस कैंकर है यानी कि सिट्रस नींबू जो लेमन होता है उसकी फैमिली में रस्ट ऑफ वीट, वीट के अंदर फंजाई की वजह से होगी। येलो वेन मोजेक ऑफ भिंडी है ना, यानी कि ओकरा, वायरस की वजह से होगा, इंसेक्ट इसको ट्रांसमिट करेगा। Red, red rot of sugar cane fungi की वजह से होगा, एयर ट्रांसमिट करेगी। ब्लास्ट ऑफ राइस और ये फंजाई की वजह से होगा। तो इसमें जो प्लांट्स में डिजीज है वो फंजाई, एल, फंजाई, बैक्टीरिया और वायरस की वजह से ज़्यादा होती हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो mode of disease, spread of disease क्या हो सकते हैं, डिजीज किस किस तरीके से फैल सकती है। तो एक तो डायरेक्ट कांटेक्ट होगा और एक इनडायरेक्ट, मतलब डायरेक्ट ट्रांसमिशन और इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन होगा। तो इन्फेक्शियस डिजीज, डिजीज की बहुत सारी कैटेगरी है, जैसे जेनेटिक डिसऑर्डर भी होते हैं, एलर्जीज भी होती है, है ना, या फिर किसी न्यूट्रिएंट की कमी की वजह से भी होती है जिन्हें डेफिशिएंसी डिजीज कहते हैं। लेकिन जो डिजीज क्या होती हैं, एक जगह एक से दूसरे में अलग-अलग तरीकों से फैल सकती है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं, because they can spread from affected person to a healthy person. अब इनका क्या तरीका हो सकता है फैलने का, तो the mean of communication और spread are different of different microbe, सबका अलग-अलग हो सकता है, है ना। जैसे प्लेज्मोडियम है, प्लेज्मोडियम खुद मूव नहीं कर सकता, उसमें ऐसी कोई स्ट्रक्चर नहीं मिलती कि खुद मूव कर सके पानी वगैरह में, तो फिर वो किसके थ्रू जाता है, एनोफिलिस के थ्रू जाता है। तो the disease causing microorganisms are called as pathogen. ठीक, अब अगर बात करें क्या हो सकते हैं स्प्रेड होने के तरीके, तो डायरेक्ट ट्रांसमिशन है, है ना, डायरेक्ट कांटेक्ट से। तो सबसे पहला इसमें क्या है, कांटेक्ट विद इन्फेक्टेड पर्सन, है ना। हम कहते हैं ना जो बीमार होता है उसके थोड़े से उसकी यूज़ की जितनी भी, अ, टूल्स होते हैं उनको हमें अलग रखना चाहिए अगर डिजीज़ क्या है, इन्फेक्ट, इन्फेक्शियस डिजीज है तो। Diseases like chicken pox, small pox, ring worm. Ring worm में हम कहते हैं कि, अ, मतलब कंघी वगैरह यूज़ कर ले या फिर जो टाल है, अ, टाल को यूज़ करने से भी हो जाती है। तो spread by actual contact between infected person and a healthy person. Such diseases are called contagious. Contact की वजह से हो रही है इसलिए इनको क्या बोलते हैं, contagious disease. The sexual contact is one of the closest physical contact two people can have with each other. Diseases like syphilis, gonorrhoea, ये बताया मैंने आपको, एड्स, ये किसके थ्रू होती है, सेक्सुअल कांटेक्ट के थ्रू फैलती है, इसलिए इन्हें हम क्या बोलते हैं, STDs, sexually transmitted diseases. Next, contact with soil. Soil के कांटेक्ट में जैसे कि ऑर्गेनिजम्स है, कोई भी MICROORGANISM से उसने वहां पर क्या किया है, आ, रिप्रोडक्शन किया है, तो बहुत सारे उसमें उसके क्या हो सकते हैं, प्रोजेनी हो सकते हैं, वहां से वो फैल सकती है। The infectious agent of tetanus can enter the human body from soil through injuries. अभी अभी हमने पढ़ा था टिटेनस में ना कि डर्ट की वजह से हो सकती है या फिर रस्ट आयरन होता है उसकी वजह से हो सकती है। एनिमल बाइट से हो सकती है, कौन सी, रेबीज होती है। ट्रांसप्लेसेंटल, ये मैंने बोला था प्लेसेंटा में क्या, प्लेसेंटा क्या होती है, जो मदर है और उसके अंदर जो फीटस है उनके बीच में जो बैरियर होता है या फिर कनेक्शन होता है उसको प्लेसेंटा बोलते हैं, उसके थ्रू फैल जाती है। अगर मदर इन्फेक्टेड है तो फिर फीटस में वो हो जाएगी, ठीक है। तो डिजीजेज लाइक एड्स या फिर जर्मन मीजल्स और सिफिलिस, ये तो किसके थ्रू फैल जाती है, इजीली फैल जाती है मदर से फीटस में। ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, अभी बोला था मैंने, स्नीजिंग कफिंग करते टाइम पे जो, आ, खांसते छींकते टाइम पे छोटे-छोटे जो बूंद निकलते हैं उनको हम ड्रॉपलेट कहते हैं और इनके थ्रू भी जाता है। अधिकतर जो वायरस होते हैं वो इसके थ्रू ही जाते हैं, जैसे common cold, influenza, diphtheria, tuberculosis, pneumonia, ना, जरूरी नहीं वायरस ही अधिकतर बोला है मैंने, ठीक। ट्यूबरक्लोसिस, न्यूमोनिया बैक्टीरिया से होते हैं ना।
इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन यानी कि कोई बीच में मीडिएटर हो या कोई और तरीका हो, तो सबसे पहले आते हैं वेक्टर, है ना, वेक्टर या कैरियर जो लेकर के जाएँगे, ये कोई मच्छर हो सकता है, मक्खी भी हो सकते हैं। तो जैसे हमने अभी पढ़ा था कि क्या होते हैं ये, तो क्या होते हैं, इनको कैरियर्स भी बोलते हैं। जैसे अभी हाउस फ्लाई होती है तो कोलेरा, डिसेंट्री, टाइफॉइड, डायरिया इनको फैलाती हैं। और फीमेल मस्कीटो होते हैं, फीमेल मस्कीटो बहुत सारे हैं, अलग-अलग डिजीज करते हैं। जैसे कि एक तो मलेरिया वाला क्या है, फीमेल एनोफिलिस। कौन है? Female Anopheles. Female Culex जो होता है वो फाइलेरिया डिजीज फैलाता है। फाइलेरिया डिजीज को क्या बोलते हैं, डिजीज को तो बोलते हैं फाइलेरियसिस। क्या बोलते हैं? फाइलेरियसिस। इसका जो वर्म है ना जिसकी वजह से ये होता है उसे बोलते हैं फाइलेरिया। इसका एक और नाम है एलिफेंटिएसिस। एलिफेंटिएसिस। इस डिजीज में क्या होते हैं, अभी हमने पढ़ा था ना लिम्फ नोड, लिम्फ नोड में क्या होता है, फ्लूइड भरने लगता है, तो टिश्यूज जो होते हैं टिश्यूज में भी स्वलन होने लगती है, जिससे जो, अ, पर्सन है, इन्फेक्टेड पर्सन है, उसके जो पैर हैं वो क्या हो जाते हैं, फूल करके मोटे-मोटे हो जाते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, एलिफेंटिएसिस डिजीज भी बोलते हैं। फ-, फैलाएगा कौन इसको, फीमेल क्यूलेक्स जो होगा वो इसको फैलाएगा। Through contaminated food and water, cholera, hepatitis B, diarrhoea, ascariasis, ये सब जो हैं पानी के थ्रू या कंटेमिनेटेड फूड या वाटर दोनों के थ्रू फैल सकती है। एयरबॉर्न डिजीज, तो जब क्या हो इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्दी पर्सन में एयर के थ्रू, डस्ट के थ्रू, ड्रॉपलेट्स के थ्रू हो तो। फोमाइट क्या होगा, किसी, आ, कोई टूल है, बोला था मैंने, अगर पेशेंट के कांटेक्ट में रहता है, उसकी कंघी हो या कुछ भी हो तो उसके वजह से हो सकता है, जैसे डोर हैंडल, स्टेप्स, है ना, गारमेंट्स, करेंसी, यूटेंसिल्स, क्रॉकरी, किसी की भी वजह से हो सकता है। फूड प्रिजर्वेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। फूड को प्रिजर्व रखने के लिए क्या-क्या तरीके हम यूज़ करते हैं लंबे टाइम तक उसको बचाने के लिए। तो the main causes of spoiling of food products are microorganism, है ना। जरा सा हमने बारिश में देखा होगा, आपने कॉमनली आपने ब्रेड वगैरह को यूँ ही छोड़ दिया तो उस पर क्या आ जाएँगे, मोल्ड्स आ जाएँगे, ब्रेड मोल्ड्स आ जाएँगे, क्योंकि हमें उसे एक टेम्परेचर और मॉइस्चर इनसे क्या करना है, बचा के रखना है, या तो बचा के रखें, और अगर ये नहीं कर सकते तो बहुत सारे तरीके हमें यूज़ करने पड़ेंगे। तो कौन-कौन से हैं, जैसे लो टेम्परेचर स्टोरेज, इसमें तो पता ही है आपको रेफ्रिजरेटर का हम यूज़ करते हैं प्रिजर्व करने के लिए। अगर बात करें स्मॉल स्केल पर तो हम फ्रीज में या रेफ्रिजरेटर में, और बड़े टाइम, अ, बड़े बड़े अगर बात करें स्टोर हाउसेज होते हैं ना बहुत बड़े बड़े, उनमें फिर बड़े बड़े फ्रिज का यूज़ करेंगे। MICROORGANISMS present in food product can't be destroy by low temperature.
Their metabolic activities can be arrested so that they can't act on food product. हम मरेंगे नहीं वो, लेकिन उनकी एक्टिविटी कंट्रोल हो जाएगी उस टाइम पर। तो eight ten degree Celsius to minus ten degree Celsius to minus eighteen degree Celsius temperature fruit, eggs and meat can be stored for long time, है ना। बट इससे फिर अगर टेम्परेचर अगर होता है, थोड़ी सी भी गर्मी आने लगती है तो उस टाइम पर क्या हो जाता है, वो ख़राब होने लग जाता है। कैनिंग क्या होगा, तो the food content are process and sealed in a air tight container. Market में आजकल जितनी भी चीज़ें मिलती हैं खाने पीने की, उनको क्या किया जाता है, एयर टाइट कंटेनर में रख दिया जाता है। एक से पाँच साल तक उन पर एक्सपायरी डेट भी लिखा हुआ होता है, ठीक है। तो before canning food product heated at 15 pound pressure for about 15 to 20 minute by vapour at 120 degree, 121 degree Celsius, सोच सकते हो, है ना, मतलब 100 डिग्री पर तो उबलने लगता है, तो उससे भी ज़्यादा पे उसको गर्म करेंगे, ठीक। फिर this can destroy bacteria as well as their spores. Spores मैंने बोला था वो क्या करते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके स्पोर्स बना लेते हैं, बाद में जब उनको फेवरेबल कंडीशन मिलती है तो वो ऑर्गेनिज्म बन जाता है। फिर इन फूड प्रोडक्ट्स को हम पैक्ड कर देते हैं, हैं लॉन्ग टाइम तक चलाने के लिए। हीट एंड कोल्ड ट्रीटमेंट, जिसे हम क्या बोलते हैं, पाश्चराइजेशन, में जनरली दूध के साथ किया जाता है, ठीक। तो the method develop by scientist Louis Pasteur, इसलिए हम इसे पाश्चराइजेशन बोलते हैं। Bacteria are destroyed by heating the substance at 62 degree Celsius for 30 minute और at 71.7 degree Celsius for 15 seconds followed by cooling. यानी कि ठंडा करते हैं फिर गर्म करते हैं फिर ठंडा करते हैं फिर गर्म, मतलब सॉरी पहले गर्म करते हैं फिर ठंडा करते हैं फिर गर्म करते हैं फिर ठंडा करते हैं, इस तरीके का प्रोसेस तीन चार बार, दो तीन बार तो करते ही हैं। फिर उसको एयर टाइट कंटेनर में क्या कर देते हैं, रख देते हैं, या फिर जो पाउचेज होते हैं दूध में उसमें रख देते हैं। Dehydration, bacteria and fungi can't be active in absence of moisture. मैंने अभी बोला मॉइस्चर में फटाफट से क्या कर लेंगे, आ, जो है रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। फ्रूट, वेजिटेबल्स, मीट, फिश जो है ये सबको हम किस में करते हैं, drying them in sun, air और हीट। हम भी कहते हैं ना धो करके मतलब इनको रख, रख देते हैं सनलाइट में। Yellowing of fruits can be avoided by dipping in 0.5% solution of potassium metabisulfite and then drying. Okay, बात करें केमिकल मेथड की, तो केमिकल में बहुत सारे केमिकल यूज करते हैं हम, जैसे कि कौन से हैं, एसिटिक एसिड है, बेंजोइक एसिड है, sorbic acid, sodium benzoate and sodium metabisulphite, ये प्रिजर्वेटिव है केमिकल, ठीक। तो इनको हम यूज करते हैं प्रिजर्व करने के लिए बहुत सारी चीज़ों को।
Preservation by common salt, salt में भिगा करके रख देते हैं, मतलब सोल्ट में पूरा उसको डुबो करके रख देते हैं, तो उससे क्या हो जाता है, प्रिजर्व हो जाता है। Lemon preserved in common salt. Preservation by sugar, चाशनी बनाते हैं ना, वो चाशनी इसलिए बनाते हैं ताकि चलता रहे, या फिर ऑयल का भी हम यूज़ करते हैं। ऑयल से क्या होता है, जैसे अचार वगैरह होता है तो उसमें फंजाई वगैरह लगी होती है, बस उसको एयर टाइट कंटेनर में हमें करना होता है। तो ऑयल या विनेगर, विनेगर यानी कि सिरका होता है, तो हम इसको अचार में जनरली यूज़ करते हैं। Radiation, preservation of food material by radiation, ये बहुत नया तरीका है, आपने देखा भी होगा, वह इस तरीके से रेडिएशन कर देते हैं सब्जियों को धोने के बाद में, तो उससे क्या हो जाता है, खत्म हो जाते हैं सारे MICROORGANISMS. तो microorganism present in food substance is get destroyed due to radiations and new microorganisms can't enter due to packing. Okay, तो ये थे इनके Harmful Effects. Thank you.